जय किसान दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी को agriculture study adda में। और दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कल ही के तरह 10 ऐसे agriculture से रिलेटेड महत्वपूर्ण प्रश्न जो कि लगभग सभी तरह के agriculture के कॉम्पिटिटिव एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो दोस्तों, जैसा कि आप लोग जानते हैं कि कल कल वीडियो के अंत में दो प्रश्न दिया गया था जिसका उत्तर आप लोगों को कमेंट में देना था। तो हम देख रहे हैं कि उसका उत्तर अभी तक नहीं आया है, पर कोई बात नहीं, चलिए मैं बता देता हूं। तो दोस्तों, कल के ये दो प्रश्न हैं। एक पहला प्रश्न है कि विटीकल्चर किससे संबंधित है और दूसरा प्रश्न है मृदा के बिना जल माध्यम से की जाने वाली कृषि कहलाती है। तो दोस्तों, जो पहला का उत्तर होगा विटीकल्चर किससे संबंधित है, या तो आप लोगों को बताना होगा विटीकल्चर में अंगूर की खेती की जाती है, यानी अंगूर की खेती से विटीकल्चर संबंधित है। और दूसरा प्रश्न का उत्तर होगा मृदा के बिना जल माध्यम से की जाने वाली खेती खेती को हाइड्रोपोनिक खेती कहते हैं। ठीक है दोस्तों, चलिए अब आज के टॉपिक पर आते हैं और आज की इन दस महत्वपूर्ण प्रश्नों को देखते हैं। तो दोस्तों, आज का पहला प्रश्न ये है कि प्रमाणित बीज पर किस रंग का सिंबल लगा होता है। तो दोस्तों, इसका जो सही उत्तर होगा वो ऑप्शन ए यानी नीला रंग का सिम, सिंबल, जिसे इंग्लिश में ब्लू कहते हैं, यानी ब्लू कलर का सिंबल प्रमाणित बीज या सर्टिफाइड सीड के पैकेट पर लगा होता है। और दोस्तों, अगला प्रश्न है कि विश्व में सब्जी उत्पादन में भारत का कौन सा स्थान है। यह दोस्तों, तो इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन बी यानी द्वितीय स्थान, यानी भारत विश्व का वह दूसरा देश है जो कि सबसे अधिक सब्जी उत्पादन करता है। और दोस्तों, अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न ये है कि रचाई या जिसे इंग्लिश में क्यूरिंग कहते हैं वह किस फसल में की जाती है। यानी रचाई जिसे इंग्लिश में क्यूरिंग कहते हैं उसे किस फसल में की जाती है। तो दोस्तों, रचाई जैसा कि आप लोग जानते हैं, इसका जो सही उत्तर होगा वो ऑप्शन सी यानी तंबाकू, यानी तंबाकू में रचाई किया जाता है, जिसे तंबाकू की पत्तियां तोड़ करके उसको तरह तरह के अवस्था से गुजारना पड़ता है, जिससे कि तंबाकू सीधा प्रयोग करने के लायक हो जाए, क्योंकि तंबाकू के पत्तियां जो होते हैं खेत में उसको तोड़कर सीधे रूप में प्रयोग नहीं किया जाता है, इसलिए रचाई विधि करने के बाद ही तंबाकू का यूज किया जाता है। और दोस्तों, अगला प्रश्न है कि भू परिष्करण कितने प्रकार के होते हैं। तो दोस्तों, इसका सही होगा ऑप्शन सी, इसका सही उत्तर ऑप्शन सी होगा, यानी टाइप ऑफ टिलेज तीन प्रकार के होते हैं होते हैं, जिसमें पहला हो गया आपका प्राथमिक भू परिष्करण, जिसमें जिसमें जैसे आप लोग खेत में देखते होंगे कि मिट्टी पलट हल से जुताई की जाती है, उसको प्राथमिक भू परिष्करण के अंतर्गत रखा जाता है। और जो द्वितीय भू परिष्करण होता है वो होता है बीज बोने से पहले ठीक जो यानी बीज बोने से ठीक पहले जो भी तैयारियां की जाती है खेत को, ये सब द्वितीय भू परिष्करण में आता है। और तीसरा होता है अंतःकर्षण, यानी फसल बुआई के बाद, जैसे कि बीच में फसल बुआई करने के बाद, जैसे कि बीच में अगर होता है, कभी-कभी आप लोग देखे होंगे कि मक्का के खड़ी फसल में बैल के बैल वाला यानी देसी हल से कभी-कभी उसको जोता जाता है, तो उसको अंतःकर्षण कहते हैं। और दोस्तों, हम लोग का अगला प्रश्न है कि और दोस्तों हम लोग का अगला प्रश्न है कि केले का पौधरोपण दूरी कितना होता है, यानी केले का जो बुआई करने का स्पेसिंग होता है वो कितना होता है। तो इसका ऑप्शन इसका ऑप्शन बी सही उत्तर होगा, यानी तीन बाई तीन, यानी पौध से पौध की दूरी तीन मीटर और पंक्ति से पंक्ति की दूरी तीन मीटर होती है, यानी तीन बाई तीन, तीन मीटर गुने तीन मीटर की स्पेसिंग में केला की बुआई की जाती है। और दोस्तों अगला प्रश्न है कि निम्न में से मिट्टी चढ़ाना किससे संबंधित है। यहाँ पर मीठी लिखा गया है, इसको आप लोगों को मिट्टी पढ़ना है, यानी निम्न में से मिट्टी चढ़ाना किससे संबंधित है। तो दोस्तों आपके सामने चार ऑप्शंस हैं, ऑप्शन ए धान, बी चना, सी गाना और डी इनमें से कोई नहीं। तो जैसा कि आप लोग जानते हैं कि धान में धान में कोई मिट्टी नहीं चढ़ाया जाता और चना के फसल में भी मिट्टी नहीं चढ़ाया जाता है, और जो गन्ना का फसल होता है उसमें गन्ना के जड़ पर मिट्टी चढ़ाया जाता है, यानी इसका जो ऑप्शन सी होगा वो सही उत्तर होगा, यानी ऑप्शन सी इसका सही उत्तर है, मिट्टी चढ़ाने का क्रिया गन्ना के फसल में की जाती है। और अगला प्रश्न है कि पपीते का रंग पीला क्यों होता है। तो इसका ऑप्शन ए सही उत्तर होगा, यानी कैरिका जैंथीन के कारण, कैरिका जैंथीन नाम के एक पिगमेंट पाया जाता है पपीता में, जिसके कारण पपीता का रंग पीला होता है। दोस्तों ये जितने भी आप लोगों को प्रश्न को हल कराया जा रहा है याद कर लीजिएगा इसको अच्छी तरह से, क्योंकि लगभग सभी तरह के agriculture से रिलेटेड कॉम्पिटेटिव एग्जाम में ठीक इसी प्रकार के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो दोस्तों इन तमाम प्रश्नों को आप ध्यान से देखें और वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें ताकि आप लोग इन तमाम प्रश्नों को अच्छी तरह से समझ सकें। चलिए अगला प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। तो अगला प्रश्न तो अगला प्रश्न यह है कि आम के बीज रहित प्रजाति कौन है, यानी वह कौन सा ऐसा आम की प्रजाति है जिसमें, जिसे यूपी बिहार में आठी कहते हैं, यानी इसमें गुठलियाँ नहीं पाया जाता है, यानी जिसको, जिसके अंदर बीज नहीं पाया जाता है। तो दोस्तों इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन ए, यानी सिंधु प्रजाति के आम में गुठलियाँ नहीं पाया जाता है, यानी सिंधु प्रजाति का आम बीज रहित होता है। और दोस्तों भू परिष्करण से संबंधित यहाँ पर एक और प्रश्न है, जो प्रश्न है कि भू परिष्करण के पिता कौन है। तो दोस्तों इसका ऑप्शन बी जो है वो सही उत्तर होगा, क्योंकि जेथ्रो टूल को भू परिष्करण के पिता माना जाता है, यानी father of tillage Jethro Tull को माना जाता है, जिन्होंने 1731 में सबसे पहले भू परिष्करण क्रिया को समझाया था और बताया था कि भू परिष्करण क्रिया के द्वारा खेत की उचित तैयारी की जाती है और फसल के उचित बढ़वार एवं वृद्धि के लिए, उत्पादन पाने के लिए भू परिष्करण किया जाता है। तो भू परिष्करण के पिता जेथ्रो टूल हैं, यानी इसका ऑप्शन बी सही उत्तर होगा। और दोस्तों अगला प्रश्न है कि वर्ष में दो बार फल देने वाली आम की प्रजाति है। दोस्तों ये प्रश्न बहुत महत्वपूर्ण है क्योंकि इस प्रश्न को बार-बार पूछा जाता है, तो इसको ध्यान से देखना। और वर्ष में जो दो बार फल देने वाली आम की प्रजाति है वो नीलम है, यानी ऑप्शन बी इसका सही उत्तर होगा, यानी नीलम प्रजाति के आम वर्ष में दो बार फल देती है।
और दोस्तों कल के लिए ये दो प्रश्न हैं। पहला प्रश्न है कि धान का वैज्ञानिक नाम क्या होता है और दूसरा प्रश्न है कि मक्का में गुणसूत्रों की संख्या क्या होती है। तो दोस्तों इन दोनों प्रश्नों का उत्तर आप लोगों को कमेंट सेक्शन में देना है, कमेंट करके बताना है। और कल के वीडियो में जो जितने भी स्टूडेंट इसका सही उत्तर देंगे उनको दिखाया जाएगा। तो दोस्तों इन दोनों प्रश्नों का उत्तर आप लोग कमेंट सेक्शन में ज़रूर दीजिएगा। और वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। और एक बात और है कि जितने भी स्टूडेंट इस चैनल पर नए हैं, इस चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि यही एक ऐसा चैनल है जिस जिस पर agriculture से रिलेटेड जनरल agriculture का दस ऐसे महत्वपूर्ण प्रश्न प्रत्येक दिन लेकर आया जाता है। इसलिए आप लोग इस चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब करें और साथ में घंटा वाला आइकन भी दबा लेना, ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूं आप लोगों के फ़ोन पर नोटिफिकेशन हो और आप लोग इस वीडियो को देख सकें। और दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करना यार, क्योंकि हौसला बढ़ता है। आपका एक लाइक हम लोगों का हौसला बढ़ा देता है, हमारा हौसला बढ़ जाता है और आप लोगों के लिए हम अच्छा करने का सोचते हैं। और दोस्तों इससे भी अच्छा अगर वीडियो लगे तो इसको अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करना। यहाँ तक वीडियो को देखने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय किसान, जय कृषि विज्ञान।